गुड मॉर्निंग टेंथ क्लास कैसे हो बच्चों आप लोग? आई होप कि आप बहुत अच्छे होंगे। ठीक है तो आज हमारा <clears throat> छठा चैप्टर है बायोलॉजी का और आपके साइंस के अकॉर्डिंग सिक्सटीन है। ठीक है, और ये बायोलॉजी का लास्ट चैप्टर है। ठीक है बच्चों तो क्या है चैप्टर का नाम? प्राकृतिक संसाधनों का संपोषित प्रबंधन। ठीक है प्राकृतिक संसाधन क्या हुए? जैसे सूरज का प्रकाश है, ठीक है, वायु है, जल है, ठीक है वाइल्ड लाइफ है, हमारे क्या हैं, जंगल हैं, ठीक है तो ये सब क्या होते हैं, हमारे प्राकृतिक संसाधन होते हैं, ठीक है, और प्राकृतिक संसाधन ना हो तो मानव जीवन की हम कल्पना भी नहीं कर सकते, ठीक है तो अब क्या बोल रहा है, संपोषित प्रबंधन। ठीक है तो इसका मतलब क्या है कि हम इन चीज़ों का, प्राकृतिक संसाधनों का इस तरीके से प्रयोग करें सस्टेनेबल, ठीक है, यानी कि हम तो करें करें बुद्धिमत्ता के साथ, विवेकपूर्णता के साथ, ताकि हमारी आने वाली जो पीढ़ी है, ठीक है, जो हमारी आने वाली जो पीढ़ी है वो भी इनका क्या कर सके, लाभ उठा सके, ठीक है। तो संपोषित का मतलब क्या है, सस्टेनेबल डेवलपमेंट, ठीक है, यानी कि हम अब इन चीज़ों का ऐसे बुद्धिमत्तापूर्ण या विवेकपूर्ण उपयोग करें ताकि इन सब प्राकृतिक संसाधनों का <coughs> उपयोग हमारे कई आने वाली पीढ़ियाँ भी कर सकें, ठीक है। तो अभी ऐसा है कि हमने तो कर लिया, लेकिन हमने अपने आने वाली पीढ़ियों के लिए इनकी बहुत कम मात्रा बचाई या ना बचाई तो उससे क्या होगा, उनको प्रॉब्लम होगी। तो इसलिए जो भी प्राकृतिक संसाधन है उसका हमको क्या करना चाहिए, बुद्धिमत्तापूर्वक प्रयोग करना चाहिए, ठीक है बच्चों। देखिए ये क्या है, हमारे फॉरेस्ट हैं, ठीक है, जिनका हम क्या कर रहे हैं, दिन प्रतिदिन उनको काट कर क्या पहुंचा रहे हैं, नुकसान पहुंचा रहे हैं। ये हमारे वाइल्ड लाइफ है, ठीक है, जंगली जानवर है, इनको भी हम क्या कर रहे हैं, मार रहे हैं। और अगर हमने इनको सुरक्षित नहीं रखा तो इससे क्या होगा, हमारा इकोसिस्टम डिस्टर्ब हो जाएगा, ठीक है। ये हमारा क्या है, पानी है, इसके बिना तो हम जीवन की कल्पना भी नहीं कर सकते। तो इससे में भी हम क्या कर रहे हैं, सीवेज नालियों का पानी मिला दे रहे हैं और उसको प्रदूषित कर रहे हैं। और ये देखिए फैक्ट्रियों से क्या हो रहा है, औद्योगिक गंदगी निकल रही है और वायु प्रदूषण कर रहे हैं, तो हम वायु को पॉल्यूटेड कर रहे हैं, ठीक है। तो हम क्या कर रहे हैं कि अविवेकपूर्ण क्या कर रहे हैं, चिंतन कर रहे हैं, जिसके वजह से हमारे जितने भी प्राकृतिक संसाधन हैं वो क्या हो रहे हैं, दिन प्रतिदिन प्रदूषित होते जा रहे हैं और उनके लिए खतरा बना हुआ है, ठीक है। जैसे हम देखते हैं कि जो हमारी गंगा नदी है, ठीक है, सबसे पवित्र नदी जो गंगा है वो कहाँ से निकलती है बच्चों, गंगोत्री से निकलती है, ठीक है, और बे ऑफ <coughs> बंगाल में गिरती है। तो इसके बीच जितने भी राज्य आते हैं ठीक है, ये कितनी लंबी है? दो हज़ार पचास, दो हज़ार पाँच सौ किलोमीटर इसकी क्या है, लेंथ है। तो जितने भी शहर इसमें से आते हैं तो उन सब जगहों पर ये क्या होती है, प्रदूषित होती चली जाती है। और गंगोत्री से तो ये शुद्ध फॉर्म में निकलती है और जैसे जैसे नीचे नीचे को आती है, इसको हमने कैसा बना दिया है, <clears throat> एक नाले के रूप में परिवर्तित कर दिया। इसमें हम हर शहर, हर नगर, हर कस्बे की गंदगी को हम मिला रहे हैं। तो इस तरीके से अगर हम क्या करेंगे, अविवेकपूर्ण कार्य करेंगे तो निश्चित ही थोड़े ही समय में क्या हो सकता है कि हम इन प्राकृतिक संसाधनों को क्या कर देंगे, खो देंगे या ये यूज़ करने लायक ही नहीं रहेंगे। ठीक है। तो पर्यावरण अनेक जैविक और अजैविक घटकों से निर्मित होता है, ये आपने पिछले चैप्टर में पढ़ा था, ठीक है ना। तो जैविक कारक मतलब जो जीवित हैं, मानव है, जीव जंतु हैं, पेड़ पौधे हैं, और अजैविक क्या होते हैं, वायु है, प्रकाश है, मिट्टी है, हवा है, ये सब अजैविक होते हैं। लेकिन दोनों ही जब मिलकर क्या करते हैं, आपस में <clears throat> कार्य करते हैं, तभी वो क्या होते हैं, ये इकोसिस्टम का निर्माण करते हैं और <clears throat> जीवन जीने के लिए एनवायरनमेंट प्रदान करते हैं। ठीक है, तो क्या हो गया, मिट्टी, वायु, जल, कोयला, खनिज तेल, वन्य जीव, जलीय जीव, मानव, ये सब क्या है, <clears throat> इनका उपयोग करता है। ठीक है, और इन्हीं सबसे क्या मिला है, हमारा इकोसिस्टम मिला है। अगर एक दूसरे के बिना हर जीव क्या है, अधूरा है, तो इकोसिस्टम में हर जीव की अपनी क्या है, एक इम्पोर्टेंस है। ठीक है, लेकिन हम क्या कर रहे हैं कि इन सारी चीज़ों को क्या कर रहे हैं, इनका दोहन कर रहे हैं, जिस वजह से इनमें क्या हो रही है, कमी आ रही है। ठीक है, जो कि अच्छी बात नहीं है। इसको पूरा ऐसी चीज़ें ना हो, इसके लिए अनेक प्रकार के कानून भी बनाए गए हैं, लेकिन उसके बावजूद भी ये सारी चीज़ें क्या हो रही हैं, दिन प्रतिदिन हमारे आसपास घटती है। ठीक है, तो इसमें क्या हो रहा है, जैसे अभी बताया आपको गंगा का प्रदूषण है, तो यहाँ पर भी क्या है कि प्राकृतिक संसाधनों के घटकों में आए हानिकारक परिवर्तन प्रदूषक कहलाते हैं, चाहे वो जल प्रदूषण हो, ध्वनि प्रदूषण हो, वायु प्रदूषण हो, मृदा प्रदूषण हो। ठीक है, मृदा में हम क्या कर रहे हैं, बहुत सारे पेस्टिसाइड और इंसेक्टिसाइड का प्रयोग कर रहे हैं। ठीक है, खादों का प्रयोग कर रहे हैं, जिससे कि मिट्टी की गुणवत्ता धीरे धीरे क्या हो रही है, कम होती चली जा रही है। ठीक है ना। ऐसी जल प्रदूषण में मुख्य मानकों के रूप में जैविक ऑक्सीजन डिमांड यानी कि बीओडी, ठीक है, बीओडी बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डिमांड, अगर ये क्या है ज़्यादा है तो इसका मतलब क्या है कि वो जो पानी है वो पॉल्यूटेड है, ठीक है, प्रदूषित है। दूसरा कि कोलीफॉर्म बैक्टीरिया होता है एक, अगर वो पानी में ज़्यादा पाया जा रहा है गंगा जैसी नदियों में या जो भी नदियां हैं हमारी, एक तो क्या बीओडी, दूसरा क्या है कोलीफॉर्म कोलीफॉर्म बैक्टीरिया। अगर इन दोनों की मात्रा क्या हो रही है, ज़्यादा मात्रा में पानी में पाई जा रही है तो that means जो पानी है वो कैसा है, पॉल्यूटेड है, ठीक है। तो इससे क्या होगा कि हमें अगर हम पॉल्यूटेड पानी पियेंगे तो क्या होगा, अनेक प्रकार के रोगाणु रोगाणु उसमें होंगे और हमको क्या होगा, हम रोगग्रस्त हो जाएँगे। हैजा है, टाइफाइड है, पीलिया है, ठीक है, ये सारी चीज़ें क्या हो जाएँगी, रोगग्रस्त मानव हो जाएगा या जो भी जीव उसको पानी को पिएगा वो कैसा हो जाएगा, रोगग्रस्त हो जाएगा, ठीक है। और इससे क्या होगा, जो जलीय इकोसिस्टम है हमारा, नदी तालाब या समुद्र का, वो भी क्या होगा, प्रभावित होगा, ठीक है। जैसे जैसे गंगा नदी है अपने उद्गम स्थान गंगोत्री से निकलती है, ठीक है, और लगभग कितनी दूरी तय करती है, 2500 किलोमीटर की दूरी तय करती है और <clears throat> इसके किनारे लगभग 100 से अधिक नगर आते हैं, ठीक है, जिनका कचरा इसमें क्या किया जाता है, प्रभावित किया जाता है। और श्रद्धा के, <clears throat> क्योंकि ये क्या है, एक हमारी <clears throat> पवित्र गंगा है, आस्था का प्रतीक है, तो इसमें हम क्या गिराते हैं, फूलों को डाल देते हैं, ठीक है, मुर्दों को, शवों को जलाते हैं, राख डालते हैं, हड्डियाँ डालते हैं। तो इस तरीके से क्या हो रही है कि जो हमारी <clears throat> प्राणदायिनी जो गंगा मैया है वो हमारी आस्था का प्रतीक है, वो क्या हो रही है, दिन प्रतिदिन क्या हो रही है, पॉल्यूटेड होती जा रही है। और इसके साथ साथ जल में पाया जाने वाला जो कोलीफॉर्म बैक्टीरिया है उसकी मात्रा भी क्या हो रही है, दिन प्रतिदिन बढ़ती जा रही है। ये जो कोलीफॉर्म बैक्टीरिया है बच्चों, ये हमारे इंटेस्टाइन में भी पाया जाता है, ठीक है, और एसिडिक नेचर का होता है। सोचिए अगर ये पानी में पाया जाएगा तो पानी का जो एसिडिक नेचर है वो बन जाएगा, क्योंकि जो पानी का पीएच होता है, वाटर का जो पीएच होता है वो सात होना चाहिए, है ना। अगर सात से नीचे होगा तो क्या होगा, पानी एसिडिक होगा, अगर सात से ज़्यादा हो गया तो बेसिक हो गया। तो यानी कि जो पानी का नॉर्मल पीएच होना चाहिए वो कितना होना चाहिए, सात होना चाहिए, है ना। तो इसका मतलब अगर कोलीफॉर्म बैक्टीरिया उसमें पाया जाएगा तो उसका पीएच क्या हो जाएगा, <clears throat> कम हो जाएगा, यानी कि पानी क्या हो जाएगा, एसिडिक हो जाएगा। तो ऐसे पानी को अगर हम पियेंगे तो उससे क्या होगा, अनेक प्रकार की बीमारियां होंगी और जो हमारा जलीय इकोसिस्टम है वो भी क्या होगा, प्रभावित होगा, <clears throat> ठीक है। तो जैसे हमने हिमालय की जो गंगा नदी है कहाँ से निकलती है अभी बताया था, गंगोत्री से निकलकर बंगाल की खाड़ी तक जाती है, ठीक है ना। तो इस, इस तरीके से हम क्या कर रहे हैं कि गंगा नदी को प्रदूषित कर रहे हैं। लेकिन 1985 में, ठीक है, 1985 में गंगा एक्शन प्लान, ठीक है, तो गंगा एक्शन प्लान के तहत क्या करा था, इसको स्वच्छ रखने के लिए एक प्लान तैयार किया गया था सरकार के द्वारा। और उसके बाद नमामि गंगे 2014 में क्या करा था, केंद्र सरकार द्वारा एक कार्यक्रम रखा था, जिसके वजह से जिस भी वजह से गंगा नदी क्या हो रही है, प्रदूषित हो रही है, उसको रोकने का प्रयास किया गया था और उसमें जो भी गंदगी है उसको स्वच्छ करने का प्रयास किया गया था, ठीक है। उसके बाद 2016 में भी राष्ट्रीय मिशन जो विंग है उसने भी इसमें स्वच्छता के लिए क्या स्वच्छता का कार्य किया था। तो कार्य हम प्लान तो बहुत सारे लेके आते हैं, लेकिन कुछ मात्रा में तो जो गंगा नदी है वो स्वच्छ हुई है, लेकिन <clears throat> बहुत ज़्यादा मात्रा में हम उसे स्वच्छ हो गई है ऐसा नहीं कह सकते, ठीक है। <clears throat> समझ गए इसको। अब देखिए क्या कह रहा है कि सार्वसूचक, ठीक है, यूनिवर्सल जो हमारा अभी बताया ना आपको मैंने पीएच, तो उसके द्वारा भी हम पानी प्रदूषित है या पीने योग्य है उसकी पीएच के नाप कर भी उसकी हम क्या कर सकते हैं कि वो स्वच्छ पानी है या पॉल्यूटेड पानी है ज्ञात कर सकते हैं। जैसे मैंने कहा कि जो शुद्ध पानी का पीएच होना चाहिए वो कितना होना चाहिए आपका, सेवन होना चाहिए, ठीक है। लेकिन अगर उसमें क्या हो रहा है, कोलीफॉर्म बैक्टीरिया है या उसका BOD, biological oxygen demand BOD ज़्यादा है, तो it mean वो पानी कैसा है, पॉल्यूटेड है, पीने योग्य नहीं है, ठीक है। फिर हम कह रहे हैं कि परंतु हम <clears throat> हमें समस्या के विशाल रूप को देखकर हताश होने की आवश्यकता नहीं है, <clears throat> क्योंकि ऐसे अनेक कार्य हैं जिनको कर कर हम, ठीक है, अपने स्तर पर करके भी अपने पर्यावरण को क्या कर सकते हैं, सुरक्षित रख सकते हैं। तो उसमें आपने ज़रूर सुना होगा पाँच आर, <clears throat> ठीक है, कितना, फाइव आर, ठीक है। तो फाइव आर के बारे में आपने सुना होगा, है ना। तो फाइव आर क्या होता है देखते हैं हम। फाइव आर क्या होता है, देखिए पहला क्या है, पहले आर का मतलब है रिफ्यूज़ यानी कि इनकार, दूसरे का मतलब है रिड्यूस कम से कम प्रयोग, फिर है रीयूज़ पुनः उपयोग करें, ठीक है, फिर है आपका रीपर्पज पुनः प्रयोजन, और उसके बाद एट the last है रिसाइकिल यानी कि पुनः चक्रण। एक एक करके देखते हैं। पहला क्या है, रिफ्यूज़ इनकार करना, ठीक है। जिन, इसका अर्थ है कि जिन वस्तुओं की आपको आवश्यकता नहीं है उन्हें लेने से इनकार कर दें, उन उत्पादकों को खरीदने से इनकार कर दें जो आपके और आपके परिवार को, पर्यावरण को नुकसान पहुंचाते हैं, जैसे कि प्लास्टिक की थैलियाँ, ठीक है। तो प्लास्टिक की थैलियाँ लेने से हमें क्या करना चाहिए बच्चों, इनकार करना चाहिए। उसके बदले जब भी हम सामान खरीदें हमें क्या ले जाना चाहिए अपने साथ, कपड़े से बना थैला, जूट से बना थैला ले जाना चाहिए। तो अगर हम क्या करेंगे, चीज़ों का रिफ्यूज़ करेंगे तो उससे भी हम कहीं ना कहीं पर्यावरण की रक्षा कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद है हमारा कम उपयोग यानी कि रिड्यूस। तो क्या है कि जब अपने घर में जैसे जितनी आवश्यकता है उतना ही चीज़ों का हमें उपयोग करना चाहिए। अगर कहीं पे अनावश्यक बिजली के पंखे खुले हैं, लाइट खुली है, ठीक है ना, या नल टपक रहे हैं, तो उसको हमें व्यर्थ बर्बाद नहीं करना चाहिए, बल्कि क्या कर देना चाहिए उनको <clears throat> जितना हम उपयोग करें उतना ही क्या करें, यूज़ करें। पता चला आपके घर में पाँच छः कमरे हैं और आप सभी एक एक कमरे में बैठे हैं, ठीक है, और आपने सारे ही लाइट्स और फैन खोले हुए हैं, ठीक है। तो ऐसा नहीं करना चाहिए, जितना आपका उपयोग है उतना ही उसको उपयोग करें, यानी कि कम से कम उपयोग करें, ठीक है। <clears throat> नेक्स्ट है इसमें पुनः उपयोग।
ठीक है? तो पुनः उपयोग में क्या हो सकता है बच्चों? देखिए कि यह पुनः चक्रण से भी अच्छा तरीका है, क्योंकि पुनः चक्रण में कुछ ऊर्जा व्यय होती है, लेकिन पुनः उपयोग के तरीके में किसी वस्तु का बार बार उपयोग कर सकते हैं, ठीक है? जैसे हम क्या करते हैं, बाज़ार से कोई प्लास्टिक के डिब्बे में हम सामान लाते हैं तो उसको फेंकने के बजाय हम उसमें क्या कर सकते हैं, रसोई में उसको यूज़ कर सकते हैं, दालें उसमें रख सकते हैं, मसाले उसमें रख सकते हैं। तो जो चीज़ में हमको सामान लाए थे उसका हम बार बार उपयोग करके उसको <clears throat> उपयोग में ला सकते हैं, ठीक है? फिर आपका पुनः प्रयोजन, ठीक है? तो पुनः प्रयोजन में क्या है कि इसका अर्थ है कि जब भी कोई वस्तु जिस उपयोग के लिए बनी थी उसका उपयोग उसमें नहीं हो पा रहा है, जैसे कि कोई चीनी मिट्टी का कप हम लेके आए थे, हमने उसका उपयोग नहीं किया या उसका हैंडल टूट गया, तो हम उसमें क्या कर सकते हैं, उसमें मिट्टी भरकर नया पौधा भी उगा सकते हैं, है ना? तो इस तरीके से हम पुनः प्रयोजन उसका कर सकते हैं, ठीक है। फेंकने से क्या होगा, पॉल्यूशन होगा, तो इससे हम उसको अपने घर में यूज़ करेंगे तो वो यूज़ भी हो जाएगा और पॉल्यूशन भी कम से कम होगा। फिर एट the last है आपका रिसाइकिल या पुनः चक्रण। तो इसमें क्या होता है, ये तो आप लोग करते भी होंगे I think, कि जैसे हमारे घरों के आसपास क्या आते हैं, पेपर लेने वाले आते हैं या प्लास्टिक के कूड़ा कचरा लेने आते हैं, तो उनको हम क्या कर सकते हैं, ये चीज़ें दे सकते हैं ताकि वो फैक्ट्रीज़ में जाकर क्या हो, उनका पुनः चक्रण हो और वो <clears throat> नए रूप में बाज़ार में आ सके, ठीक है। तो इसलिए हम इनको जगह जगह फैलेंगे तो उससे क्या होगा बच्चों, आपके गाँव में घरों में क्या होगा, गंदगी होगी, ठीक है। तो इससे अच्छा है कि हम उसको क्या करते हैं, कूड़े कबाड़े वाले को दे दें ताकि उसका पुनः चक्रण हो सके, ठीक है। यही नहीं, आप अपनी दैनिक आवश्यकताओं और क्रियाकलापों पर भी निर्णय लेते समय पर्यावरण संबंधित निर्णय ले सकते हैं, ठीक है। और अपने आसपास लोगों को इसके प्रति जागरूक भी कर सकते हैं, ठीक है। और एज अ सिंगल, ठीक है, एज अ पर्सन आप अकेले भी बहुत सारी चीज़ों को कर सकते हैं। जितने भी आप अगर फाइव are हैं उसका आप अपने जीवन में पालन करते हैं तो उससे भी बहुत मात्रा में पर्यावरण को नुकसान होने से बचाया जा सकता है। और अवेयर करेंगे आसपास के लोगों को तो उससे भी क्या होगा <clears throat> कि पर्यावरण की हानि कम से कम होगी, ठीक है। और हम क्या करेंगे, संपोषित विकास कर सकेंगे, यानी कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट कर सकते हैं, जिससे कि हम क्या कर सकते हैं, जितने भी वर्तमान में हमारे पास प्राकृतिक संसाधन हैं उनका उपयोग हम तो करें ही करें, हमारे साथ आने आने वाली पीढ़ियाँ भी उनका क्या करें, उपयोग करें। क्योंकि जो कुछ संसाधन हैं वो तो अनलिमिटेड हैं, जैसे सूर्य का प्रकाश है, हवा है, हवा भी अब पॉल्यूटेड होती जा रही है, है ना। तो और जो क्या है हमारे <clears throat> खनिज तेल हैं या कोयला है, उनके भंडार सीमित हैं, अगर हम उनका बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करेंगे तो वो खा क्या हो जाएंगे, ख़त्म हो जाएंगे। तो इसलिए हमको सोच समझ कर विवेकपूर्ण बुद्धिमत्तापूर्ण चीज़ों का क्या करना चाहिए, उपयोग करना चाहिए, ठीक है बच्चों। तो आज के लिए इतना ही, thank you.